तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे मैंने बेसन लिया है। बेसन यहाँ पे मैंने अढ़ाई सौ ग्राम लिया है और इसे बनाने में सबसे पहले मैंने यहाँ पे फोर बिग टेबलस्पून सरसों का तेल मैंने ऐड किया है। उसके बाद मैंने चार बड़े साइज़ के प्याज को मैंने पीसा है और इसे मैं डालूँगी इस बेसन में। इससे क्या होगा गाइस कि इससे आपकी बेसन के जो बरी आप बनाइएगा वो बिल्कुल सॉफ्ट और नरम बनेंगे। उसी के साथ साथ दो टेबलस्पून मैंने लहसुन का पेस्ट भी इसमें ऐड किया है। उसके बाद इन सभी चीज़ों को अच्छे से मैं मिलाऊँगी और आप बिल्कुल मेरे तरीके से बनाना। यहाँ पे मसाले में मैं बस मिर्च पाउडर दी हूँ, थोड़ी सी हल्दी दूँगी और आप ये चीज़ अपने अकॉर्डिंग भी दे सकते हैं, आपको कितना तीखा पसंद है उसके अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद स्वाद अनुसार यहाँ पे मैं नमक डालूँगी, आप अपना नमक देख लेना। मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम के लिए बस एक ही टेबलस्पून नमक का यूज़ किया है। उसके बाद इन सभी चीज़ों को मैं अच्छे तरीके से बिल्कुल मिलाऊँगी कि ताकि ये सारे मसाले जो भी मैंने लहसुन, प्याज और जितने भी सूखे मसाले डाले हैं सब आपस में अच्छे तरीके से मिल जाए। और इसमें हाँ गाइस, सबसे मेन चीज़ ये होती है कि इसमें आप पानी का उपयोग बिल्कुल ना करें। पानी डालने से आपके जो बरी बनेंगे वो बहुत ही कड़े कड़े बनेंगे। तो फिर आप बोलोगे कि आपने तो टिप्स बताया नहीं, तो मैं इस चीज़ को स्पेशली ऐड करना चाहूँगी कि आप इसमें पानी का उपयोग ना करें और एक बारी जैसे मैं बता रही हूँ आप वैसे ही बना के ट्राई करें, आपको बहुत बेहतर रिज़ल्ट मिलेगा, ट्रस्ट मानिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सभी चीज़ें अच्छे से मिलाई जा रही हैं। इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से हल्के हल्के हाथों से गूँथेंगे, बिल्कुल एक कट्ठिल आटा की तरह। तो गाइज़ आप यहाँ तक अगर आप मेरी वीडियो देखे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मेरे वीडियोस पे खूब सारा प्यार दीजिए। आपसे यही उम्मीद है मुझे और मैं इसी तरह अच्छी अच्छी रेसिपी आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। और आप लोग कमेंट करो कि आप लोगों को किस चीज़ पे रेसिपी चाहिए, मैं दूँगी। मैं आप लोगों के लिए मतलब ट्वेंटी फोर इंटू सेवन खड़ी हूँ। आप लोग जिस चीज़ की रेसिपी कमेंट करना, मैं उस चीज़ की रेसिपी बना के आप लोगों के सामने दिखाऊंगी। तो मेरे हार्ड वर्किंग के लिए प्लीज़ एक लाइक तो बनता है गाइस। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने पानी का उपयोग ना करते हुए यहाँ पे मेरी जो बेसन है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से मतलब गुंदा चुकी है और ये बिल्कुल अब तैयार है अपना गोला बनने के लिए। तो अभी इसे और अच्छे तरीके से हम मिलाएंगे कि ताकि जितने भी चीज़ें हैं आपस में बिल्कुल अच्छे तरीके से मिल जाए।
आप इसमें थोड़ा सा प्रेशर लगा के आप इसको पूरा दबाना, बिल्कुल आटे की तरह जो पूड़ी का आटा आटा होता है उसकी तरीके से आप इसे गूँथना कि ताकि इसमें पानी का उपयोग ना के बराबर मतलब ना का करना ही नहीं है। फिर उसके बाद अच्छे तरीके से इसे पूरा गोला करना है। सो गाइज़ आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोग भी चाहते होंगे कि मेरे थाउजेंड सब्सक्राइबर हो जाएं और आप लोग ही करवाएंगे, ये तो मुझे पता ही है। तो आइए इसका गोला बनाने की प्रक्रिया चालू करते हैं। इसके बनाने के लिए सबसे पहले आप प्लेन स्लैब का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे चोकला का यूज़ किया है। इस पर बहुत अच्छे से मेरे गोले बन जाते हैं। मैंने उसको बस लिया है और उसको सर्किल सर्किल आपको ऐसे करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, बिल्कुल इसी तरीके से आप कीजिएगा, आपका भी हो जाएगा। अब बिना कोई दरार आए होगा तो समझना कि आपका बिल्कुल परफेक्ट गोला बना है। यही इसका मतलब जानने का तरीका है कि आपका बेसन सही से बना है या नहीं। तो आप बिल्कुल इसी तरीके से रोल रोल करके आप इसमें स्क्रॉल करना, आपका बन जाएगा ऐसे गोला। इसी तरीके से हम सभी गोले को बना लेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे तीनों गो, तीन गोले तैयार हो गए हैं। अब इन्हें उबालने की बारी आती है। तो उबालने के लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा पानी लिया था, उसे थोड़ा सा गर्म किया था। उसके बाद उसका टेम्परेचर बिल्कुल मैं कम कर दी थी। कम करने से क्या होगा कि आप जब बेसन का गोला डालोगे तो वो बिल्कुल फटेगा नहीं। फिर उसके बाद उबल जाने के बाद पानी, उसके बाद मैंने इसे ऐड किया है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि मतलब मैक्सिमम आपको पाँच मिनट ही रखना है। मैक्सिमम आपको पाँच मिनट ही रखना है, नहीं तो वो गल जाएगा। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा देर ना हो, क्योंकि अगर ज़्यादा देर होगा तो फिर वो गल जाएगा, तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे अपने बेसन को निकाल लिया है। उसके बाद इसे मैं ठंडा होने दी हूँ। ठंडा होने के बाद ही आप काटें। इससे होगा क्या कि आपके बेसन के जो काटोगे आप वो ज़्यादा टूटेगा नहीं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इसके काटने का भी तरीका बहुत सिंपल है। बिल्कुल आप नीचे से ऊपर से नीचे करें कि ताकि ये चीज़ मतलब अच्छे से कटे और ज़्यादा आपका टूटे ना। मेरा आप देख सकते हो बिल्कुल भी मेरा डैमेज नहीं हुआ है। और आप इसे ठंडा होने के बाद काटना आपका भी नहीं होगा। सो, हाँ गाइज़, अगर आप यहाँ तक मेरी वीडियोस देखे हो तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ गाइज़, मेरा इंस्टाग्राम भी आईडी मैं यहाँ पे मेंशन कर दूँगी, कुक विथ sapoo, आप लोग वहाँ भी विज़िट कर सकते हैं। वहाँ भी मेरी रेसिपी डलाती है, आप वहाँ भी मेरे मुझे फॉलो कर सकते हैं अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए। वहाँ भी मैं वीडियोस डालती रहती हूँ।
सो उसी तरीके से हम सारे बेसन को उसी के शेप में कट कर लेंगे। तो आप लोग भी कमेंट करके बताना कि आपके यहाँ ये बेसन की सब्ज़ी कैसी मतलब लोग कैसा पसंद करते हैं। मेरे यहाँ तो इसी तरीके से मैं बनाती हूँ और लोग बहुत बड़ाई करते हैं, बहुत अच्छा फ़ील कराते हैं कि हाँ आपने तो बहुत अच्छा बनाया। तो आप लोग भी बनाना और फिर उसके बाद बताना कि आपको मेरी रेसिपी आपके घर में कैसा मतलब उससे बोला गया। क्योंकि मुझे भी जब तक फ़ीडबैक और ड्रॉबैक नहीं मिलेगा, मैं चीज़ों को नहीं समझ पाऊँगी कि मतलब अच्छा है या बुरा है। बाकी तो वो सब आपके हाथ में है। तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में। देखिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल डाला है और सभी बड़ियों को बिल्कुल अच्छे तरीके से क्रिस्पी क्रिस्पी फ्राई कर लिया है। फ्राई करने के बाद बात आती है ग्रेवी लगाने की। ग्रेवी लगाने के लिए वही नॉर्मल सा तेल जो डलता है सरसों का, वो मैंने डाला है सबसे पहले। उसके बाद गर्म होने के बाद इसमें तेज़ पत्ता मैंने डाला है दो तीन, बस यही सिंपल। और उसके बाद फिर मैंने चार खड़ी हरी मिर्च को डाला है बीच से तोड़ के। उसके बाद प्याज ऐड करेंगे। प्याज को बिल्कुल अच्छे तरीके से भूनना है जब तक ये थोड़ा सा गल ना जाए। आप जैसे नॉर्मल ग्रेवी लगाते हो, इसकी ग्रेवी भी हल्की वैसी होती है। आ, इसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। प्याज को पूरा भूनना है अच्छे तरीके से बिल्कुल, जब तक प्याज बिल्कुल गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और इसे ढक ढक के भूंजे कि ताकि प्याज मेरा अच्छा से गले, कि ताकि इसमें प्याज खड़े खड़े नहीं दिखेंगे तभी अच्छे लगते हैं, क्योंकि इसमें ग्रेवी जो होता है गाइस वो बिल्कुल थिक ग्रेवी चाहिए होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने लहसुन का प्यूरी डाला है, तो उसके कारण थोड़ा सा पानी छोड़ा है, तो अब प्याज को गलने में थोड़ी सी मदद मिलेगी। फिर उसके बाद मसाले की बात करें तो सबसे पहले मैंने इसमें हल्दी ऐड किया है वन टेबल स्पून। उसके बाद मतलब जो भी नॉर्मल मसाले आपके घर में जो भी हो वो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मेरी दो ठो प्याज रह गई थी तो वो मम्मा ऊपर से डाल दिए थे, तो उसको इग्नोर करना आप। उसके बाद फिर उसके बाद आप मतलब आपके घर में जैसे भी मसाले हों, जैसे काली मिर्च की हो गई, जीरे की हो गई, मैं तो नॉर्मली डाली थी, मतलब हल्दी, मिर्चा पाउडर और नमक और एक धनिया का ऐड की थी। आपके घर में जो भी मसाले हो वो उसे आप ऐड कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। उसके बाद इन सभी चीज़ों को मैं अच्छी तरीके से भूंजूँगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने रेड चिली डाला है। यहाँ पे टू टू टेबल स्पून मैंने रेड चिली डाला है क्योंकि हमारे यहाँ थोड़ा तीखा प्रेफर करते हैं। उसके बाद मैंने वन टेबल स्पून गरम मसाला ऐड किया है कि ताकि पूरे अच्छे तरीके से ये भुजा जाए। और ट्रस्ट मानो गाइस, मेरे तरीके से बनाना एकदम सिंपल बिहारी स्टाइल।
इससे आप एकदम बोलोगे कि हाँ क्या sapoo ने recipe बताई थी यार, बिल्कुल simple. मेरा तो आप जानते ही हो कि मैं बिल्कुल simple simple recipe देती हूँ कि ताकि लोग जो देखें वो बना भी सके। ऐसा नहीं कि दिस डैट दे दिया और आपसे बन भी नहीं रहा है, तो वैसा मैं दूँगी नहीं जो मतलब आपसे बने नहीं। बिल्कुल मेरा recipe जो भी आपको मिलेगा गाइस, आगे भी जो मिलेगा, जो अभी भी मिल रहा है, वो बिल्कुल घर का देसी स्टाइल का रहेगा। ऐसा कुछ मैं दिस दैट दूँगी नहीं जो आपसे बने ना, तो आप फिर वैसा वीडियो क्यों देखोगे, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारे ही मसाले अच्छे से भुजा रही है। इसमें सभी मसालों को अच्छे से भूजना होता है गाइस, कि ताकि मतलब, ताकि इसका जो टेस्ट है पूरा निखर के आए। मेरे यहाँ तो यही है कि आप चीज़ों को कितना अच्छा से फ्राई करते हो, क्योंकि टेस्ट गरम मसाले से नहीं, उसे भूनने से आता है। ये मतलब बहुत लोग हमारे यहाँ बोलते हैं। उसके बाद मैंने एट द लास्ट इसमें सॉल्ट ऐड किया है स्वाद अनुसार, क्योंकि लास्ट में इसका ऐड करने का ये था कि मतलब इस ये आधा तो गल ही गया है प्याज, उसके बाद बचा कुचा जितना भी होगा इसमें गल जाएगा। और इसके मसाले इतने अच्छे से भुजा गए थे मत पूछो। फिर उसके बाद मैंने हल्के हल्के पानी ऐड किया और फिर इसको मैं पूरे मसाले भुजा चुके थे, मैंने हल्का हल्का पानी ऐड करके इसे थोड़ा थोड़ा फ्राई किया। और फिर इसके बाद जितना मुझे ग्रेवी चाहिए था, क्योंकि मेरा तो फुल फैमिली खाता है, तो फिर मैंने इसमें थोड़ा और पानी डाला और इसे पूरा उबलने दिया। आप बिल्कुल इसी तरीके से बनाना। और फिर लास्ट में मैंने गरम मसाला जो घर का पीसा हुआ था मैंने वो ऐड किया, इससे इसकी टेस्ट और बढ़ गई थी, आप मेरा ट्रस्ट मानो। उसके बाद मैंने इसे थोड़ी देर खौलने दिया और जैसे ही ये, इसका मतलब यहाँ पे सीक्रेट यही है गाइस कि जैसे ही ये पूरा खौल जाए उसके बाद इसे बंद कर दो। उसके बाद आप अपने बेसन के बरी डालो। उससे होगा क्या कि आपके जो खौलता हुआ टेम्परेचर है उसका झोड़ का, उससे क्या होगा कि आपकी बरी टूटेगी नहीं। तो आप इस टिप्स को ज़रूर फॉलो करना एंड वीडियो पसंद आई हो तो please like share and subscribe करें। Thank you for watching my video. Bye bye, love you all.